तस्वीरे देख रहे हैं करनाल के पिंगली और नरुखिडी गाओं के बीच में देख सकते हैं पूरा गाओं के लोग यहां पर इकठा हो जाते हैं एक व्यक्ति को जो बताया जारा है अग्यात वहाँ टक्कर मारकर चला जाता है जिसकी मौके पर मोथ हो जाती है जिसके डाइल 112 की गाड़ी मोके पर पहुंची हुई है और तमाम पुलीस की टीमें जो लगते थाने से हैं उनको भी बुला लिये गया है तर शजीरों में आपको बता दू साफ तोर पर देख सकते हैं लोग यहां पर इकठा जरूर हो जाते हैं जिस परकार से आप तस्वीरों में फिलाल देख सकते हैं ब्रेक के निशान जरूर है यहां पर है ब्रेक के निशान जरूर है शायद किसी बड़े वहन के तायर जो है दिखने में लग रहे हैं और पूरी तरह से जो कुछलता हुए काफी आगे तक ले जाता है फिलाल अब शव यही पर पड़ा हुआ है शव को यहां से करनाल के कलपना चावला मेडिकल कोलेज के मर्चरी हाउस में शव को लजाया जा सके मेरी आप सभी से अपील रहेगी व्यक्ति की मोके पर ही मोत हो जाती है जी हां व्यक्ति की मोके पर ही मोत हो चुक्य है फिलाल गाउं के लोग किस तरह से इकठा हो जाते हैं डाल 112 वियों से भी फिलाल आप देख सकते हैं गाउं के ही बताय पर हैं अब इंतजार किया जा रहा है किसी वान वान शाय देखनी जी वान के जरिया जो है इसे डेड बॉडी को लेकर जाया जाएगा देख सकते हैं इस नीजी वान को बुला लिया गया है देख सकते हैं गाउं के लोग जरूर पहुंचाते हैं उनसे भी जानकरी लेने का प लोग दो है बात्चित करते हुए जरूर नजर आ रहे हैं अब जो डेड़ बोड़ी है उसे यहां से उठा कर लजाया जा रहा है देख सकते हैं कि नीजीवान के जरिये जो है वो इस डेड़ बोड़ी को लजाया जा रहा है सर आप यहां पर पहुंचे थे क्या जानकरी मिली थी आपको तो यह मोहलाल है यह नुरू खेड़ी का रहने वाड़ा है यह यह मेरे गुट डेड़ वस्ता में यहां इसके बारे में जो है ना समंदित दिकारियों को सूचना देदी परिवार के लोग मुखा पहुंचे थे तो इसका बताया जारा कि समाने टकर मारी यह दो अभी कन फ बारा की गाड़ी मौके पर पहुंचे थे फिलाल अब देख सकते हैं डेड़ बोड़ी को इसी इसी वहान के अंदर जो है लेकर जाते हुए जरूर नजर आ रहे हैं फिलाल नरू खेड़ी के ही रहने वाला बताय जा रहे हैं जिसकी 30 से 40 वर्ष उमर बताई जा रही है और चाह सकते हैं इसे रहे हैं बताया जाड़ी को जरूर बेज दिया गया है यहां से अपील आप सबीससे करूंगा Monte देखने वाला इस वीडियो को शेयर जरूर करते रहे फिलाल आपको बता दू मौके पर ही उस वेक्ति की मौत हो गई थी अब घर से जो है काम के लिए निकला था या नहीं यह देख सकते हैं टायर के निशान टायर के निशान जरूर जो है ऐसा बताया जारे कि स्कूल वहां इस ठीक जिसने जो है टकर मारी अपीज़ आप सबीसे अपील करूंगा इस वीडियो को शेयर जरूर करते हैं करना हो तो फिर भी जो अना यह कई अपने जो आना हमारे जो यह तैयत के दिकारी आर और उनको अम इस बारे सूचित कर देंगा हाँ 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 और आपने उत्स अबिश्चनाई नियुक्ति को न है अधिक्ति की में लाइब व्यक्ति का नाम बताया जा रहा है और अपने खेट में जा रहा है किस तरह से उस्ट कुछ क्या गाम परते थे यह जाड़ी मज़्दूरी चलाई करता है प्रवाइब देख सकते हैं इस टायरों के निशान से अंदाजा लगाया जा सकता है कोई बड़ा वान था काफी ब्रेक लगाने का प्रेयास किया गया है पर ब्रेक जो रवा है वो नहीं लग पाती और व्यक्ति को मौके पर मोहनलाल को कुचल दिया जाता है जिसकी मौके पर ही मोत हो जाते हैं उसके बाद तमाम गाउं के लोग यहां पर इकटा हो गए थे फिलाल अब एक नीजी वियान पर जो है शव को कर रॉड-वाएज़ कायाके वह सोफिन में बढले कि लाइकिने देना सक्तेया लिए लेख़ेपते हैं इस तोल शवर wouldnटे को पुछसे की सब्सक्राइब सबस्क्राइब रोम चाहा। जानकारी जुटाने का परयाज जरूर करेगी किस वहान से यह आसा हुआ मेरे आप सभी से अपील रहेगी इस वीडियो को शेयर जरूर करे